स्वागत है आपका अपने YouTube channel Study with aman cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की Worksheet नंबर 26, जो कि Class 8 के बच्चों के लिए सब्जेक्ट आपका English है। डेट है जिसकी 21 October 2021। आप अपना नेम एंड अपने क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। आज हम अपना टेंस कंटिन्यू करेंगे, जिसमें हम present continuous tense, past continuous tense and future continuous tense के बारे में पढ़ेंगे। तो प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस जो है हमारी वर्ड जो कि एट दिस टाइम पे यूज़ हो रहे हैं, एट प्रेजेंट मोमेंट या at this moment, now, now days, still etcetera. To describe an action, किसी जो प्रोग्रेस में यानी चल रहा है कोई एक्शन उसे डिस्क्राइब करना, या कंटिन्यूटी ऑफ द एक्शन यानी वो काम चल रहा है अभी भी। We are playing videos game now यानी हम अभी खेल रहे हैं। We use am with I, हम एम आई के साथ यूज़ करते हैं। आर हम यू के साथ यूज़ करते हैं। प्लूरल आपको जैसे we, you, they, name etcetera. Is with singular subject और इज़ हम ही, शी, इट के साथ यूज़ करते हैं। अब स्ट्रक्चर क्या होता है इसका हमारा subject is am are verb और I N G plus object. जैसे आई, आई हमारा क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। एम हमारा क्या हो जाएगी इसमें, इज एम आर में एम आ जाएगा। वर्ब हमारी क्या आ जाएगी, प्ले, और आई एन जी लग गया तो प्लेइंग। और अगर कोई ऑब्जेक्ट का नाम तो आई एम प्लेइंग क्रिकेट, ये हो सकता है। अगर नेगेटिव में लिखें तो I am not playing cricket, और इंटेरोगेटिव में एम आई प्लेइंग। फिर affirmative, we are speaking English, we are not speaking English, we are speaking English. तो क्या हम, अ, Pushpa is plucking flowers, Pushpa is not plucking flowers, is Pushpa plucking flowers, they are talking to foreigners, तो वो फॉरेनर से बात कर रहे हैं। तो जहाँ भी कर रहे हैं, मैं खेल रहा हूँ, लास्ट में आप देखिए रहा हूँ आ रहा है, तो यानी काम अभी भी चल रहा है, तो वह हमारे पास्ट प्रेजेंट कंटिन्यूस के सेंटेंस होते हैं। They are not talking to foreigners यानी वो बात नहीं कर रहे। Are they talking to foreigners, क्या वो, अ, क्या वो फॉरेनर से बात कर रहे हैं, तो ये आपका पास्ट प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का होता है। The tense is use to indicate the action begins and continue at some different time, यानी जो एक्शन उस टाइम पे हुआ था, इन द पास्ट में हुआ था। जैसे she was dancing in the party was last night, यानी वो, अ, डांस कर रही थी लास्ट नाइट, तो रही थी, इसमें हमने रहा है था पा-, हमारा प्रेजेंट में, पर पास्ट में क्या होता है, रही थी, यानी वो काम कर रही थी, यानी वो काम बीत चुका था पर वो उस वक्त वो कर रही थी। अब इसमें क्या होता है, वाज हम आई या सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज़ करते हैं, वर हम प्लूरल के साथ यूज़ करते हैं। स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट, वाज या वर, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आई एन जी और object. I was playing, I was not playing, was I playing, we were speaking English, यानी हम English बोल रहे थे। We were not speaking English, हम English नहीं बोल रहे थे। वर वी स्पीकिंग English, यानी हम क्या हम English बोल रहे थे। Pushpa was plucking flowers, Pushpa was not plucking flowers, Pushpa were plucking flowers.
They were talking to foreigners, they were not talking to foreigners, were they talking to foreigners. अब हमने पास्ट समझ लिया, प्रेजेंट समझ लिया। अब हम देखते हैं future continuous tense. Subject shall, इसका स्ट्रक्चर है शॉल बी या will be, verb plus I N G और object. This tense express that the action will going on the same point, some point of the time in the future. यानी ये क्या समझाता है हमें कि फ्यूचर में किसी टाइम पे ये वाला काम होने वाला है। नॉर्मली वी यूज़, हम आई के साथ शॉल यूज़ करते हैं, आई और वी के साथ शॉल यूज़ कर सकते हैं, और विल हम थर्ड पर्सन यानी ही she it के साथ यूज़ करते हैं। अब हमारे अफर्मेटिव सेंटेंस क्या हो जाएँगे, I shall be playing tomorrow evening, यानी मैं, अ, शायद मैं कल खेलूँगा। I shall not be playing tomorrow evening, मैं कल शायद नहीं खेलूँगा। Shall I be playing tomorrow evening, क्या मैं कल खेलूँगा। We shall be speaking English, हम इंग्लिश बोलना सीख, अ, जाएँगे। We should not, we shall not be speaking English, shall be speaking English. Pushpa will be plucking flowers, Pushpa will not be plucking flowers, will Pushpa he be plucking flowers. तो बी यूज़ हमारा आता है क्योंकि हमारा काम हुआ नहीं है, अभी होने वाला है। They will be talking to foreigners, they will not be talking to foreigners, will they be talking to foreigners. तो यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक्स करना है, करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, और ब्रैकेट्स दे रखे हैं, इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं एंड में। तो यहाँ पे आपको दे रखा है ये, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में लगाना है तो right, I am riding a horse, तो present continuous she was beating her child, तो she was beating her child. The tourist future continuous में डालना है तो tourist will be speaking the French language. तो मैं यहाँ पे बोल देती, देन आप इसी का आंसर कर लेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूस में तो you are coming with us right now. फिर है व्हाट वाज, फ्यूचर में है तो व्हाट, ई के साथ हमारा लगता है विल, तो what will, what will be he playing today, तो ये इसमें आपका विल बी ही आ जाएगा। ही में आपका फिर पास्ट कंटिन्यूस, तो he was blowing the dust from the blower. Present में तो she, she is not, uh, dancing on the floor. फिर है पास्ट कंटिन्यूस में तो वाज यू, सॉरी इसमें आपका यू है तो वर आ जाएगा, were you cutting down the trees last night. फिर है फ्यूचर में डालना है तो he will be holding her hand tightly. फिर है इसमें आपका फ्यूचर में ही डालना है तो इसमें आपका, अ, शी के साथ हमारा इसमें आता है विल, तो will she, will be she eating her dinner this time. फिर at eleven sentence the chief minister is hosting the flag, तो इसमें आपका इज होस्टिंग द फ्लैग आ जाएगा। फिर है पास्ट कंटिन्यूस में लिखना है तो what is, what will be she buying for her husband on his birthday. फिर है प्रेजेंट कंटिन्यूस में तो दी के साथ क्या आता है, अ, Are they acting in the drama, तो are they acting in the drama आ जाएगा इसमें। फिर ही के बाद इसमें पास्ट कंटिन्यूस, तो he was breaking his owner plaster in the hospital. They इसमें हमारा फ्यूचर कंटिन्यूस यूज़ करना है, तो they shall be, they will be not hearing anything in the noise place, तो वो कुछ भी नहीं सुन पा रहे हैं। तो ये आपके सेंटेंस थे। अब इसमें आपको मैंने बोल दिया, अब आपको लिखना है, तो आप इसे यहाँ से लिख लेंगे। फर्स्ट में आपका एम राइडिंग हो जाएगा, सेकंड में वॉज बीटिंग, थर्ड में विल बी स्पीकिंग, फोर्थ में यू दे रखा है आर कमिंग, फिफ्थ में विल और फिर ही दे रखा है be playing, was blowing, is not dancing seventh में, एट्थ में वर आ जाएगा, वर यू कटिंग, तो इसमें cutting, were and cutting. Ninth में आपका आ जाएगा विल बी होल्डिंग, टेंथ में विल शी बी ईटिंग आ जाएगा, इलेवेंथ में आपका हॉइस्टिंग आ जाएगा, ट्वेल्थ में वॉज और बाइंग आ जाएगा, और थर्टीन्थ में आपका आर और एक्टिंग आ जाएगा, फोर्टीन्थ में आपका वॉज ब्रेकिंग आ जाएगा, एंड नाइनटीन फिफ्टींथ में विल नॉट बी हेयरिंग आ जाएगा। तो आप इसे फिल कर लेंगे। आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.